Good afternoon everyone, welcome back guys. मेरा नाम है Ajay Kumar और अगर आप चैनल से नए नए जुड़े हैं, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपके लिए इस सीरीज में। ये जो सीरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं ये उन Data Analytics के लिए है जो Webscraping में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है। selenium VBA को, selenium एक अपने आप में टूल है, आप गूगल कर सकते हैं, लेकिन ये टूल जो है इस ये हमें VBA में भी अपनी लाइब्रेरीज जो है, जो ये पैकेज है, हम इसको VBA में शिप करके डाउनलोड करके उसको यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली selenium जो है उसका सपोर्ट रहता है, एक्सटर्नल सपोर्ट VBA को, जिसकी, जिसके थ्रू हम वेबसाइट्स को स्क्रैप कर सकते हैं। अगर आपको वेबसाइट स्क्रैपिंग का आइडिया नहीं है तो वो आप गूगल कर लेना, लेकिन मैं फटाफट बता देता हूँ। Webscraping बेसिकली होता है कि आपको वेबसाइट्स में जाके वहाँ पे फॉर्म्स की इन्फॉर्मेशन फिल करना, फाइल्स को डाउनलोड करना, या फिर एक जगह से दूसरी जगह बटन्स पे क्लिक करके कोई और इन्फॉर्मेशन लेना। मतलब पूरा वेबसाइट जो आप मैनुअली करते हो, अगर वो आपको VBA के थ्रू करना हो तो वो किस तरह से किया जाएगा। तो इसमें हम गूगल क्रोम यूज़ करेंगे, लेकिन आप कोई भी मेजर ब्राउजर यूज़ कर सकते हो। ये selenium VBA का सबसे बड़ा फायदा है। ओके, दूसरी बात यह है कि आपको अगर VBA का बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है तो यस, आपको VBA देखना पड़ेगा। VBA की सीरीज ऑलरेडी चल रही है, basic to advance Excel VBA, please आप वो ज़रूर देखें और साथ साथ आप इसको भी फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको बिल्कुल VBA का ज्ञान नहीं है तो ऑब्वियसली मैं आपको ये एडवाइस करूँगा कि आप इस, ये यहाँ से सीखना आपके लिए मुश्किल होगा। हालांकि वैसे आप देखना चाहें तो वीडियो देख सकते हैं। तो ये सीरीज हम स्टार्ट करते हैं और एज यूजुअल धीरे धीरे चलेंगे, ठीक है। और इसमें अभी हम जो फर्स्ट हमारा जो पहला पड़ाव है वो ये होगा कि एक्चुअल में मैं इसमें आपको नॉलेज दे रहा हूँ कि ये selenium यूज़ करने के लिए किस तरह से selenium को डाउनलोड करना है, गूगल क्रोम जब हम यूज़ करेंगे तो उसके ड्राइवर्स को कैसे डाउनलोड करना है और ये एक्चुअली चीज़ें किस तरह से कहाँ से लेनी है और क्या क्या आपको इसमें इश्यूज आ सकते हैं, तो उसके बारे में हम पूरी बात करेंगे, ठीक है। एक बार ये जब आपका चीज़ रेडी हो जाता है तो उसके बाद फिर Webscraping भी शुरू कर देंगे।
सबसे पहले selenium VBA हम क्यों यूज़ करना चाहते हैं? Because we want to control the websites. Okay, we want to control the websites. जैसे कि इसके through we can launch a browser, ठीक है। ब्राउज़र जैसे जो भी आपके पास है, फायरफॉक्स है, मोजिला है, you know Microsoft Edge है और गूगल क्रोम। हम लोग गूगल क्रोम यूज़ करेंगे, ठीक है। कोई भी ब्राउज़र आप इसमें लॉन्च कर सकते हैं और उसके थ्रू आप अपनी वेबसाइट्स को लॉन्च कर सकते हैं। तो ये हमारा पर्पस है। और उसके बाद फिर वेबसाइट से कोई आपको टेबल, जैसे वेबसाइट्स में टेबल्स होते हैं, कोई इन्फॉर्मेशन वो लेके एक्सट्रैक्ट करनी हो, ठीक है, Excel में लेके आनी हो, या फिर मे बी वहाँ पे कोई हाइपर लिंक्स बने हुए हैं, you know आपको उन हाइपर लिंक्स पे क्लिक करना हो, ठीक है, या कोई पैराग्राफ है आपको पैराग्राफ एक्सट्रैक्ट करना हो, ठीक है, या उसमें कुछ सर्च करना हो, ठीक है, या फिर जैसे आपने देखा होगा फॉर्म्स बने होते हैं हमारे वेबसाइट्स में, तो उन फॉर्म्स को आपको फिल करना हो, ठीक है। कोई भी ऐसी वेबसाइट से रिलेटेड चीज़ हम selenium VBA के थ्रू करेंगे, ठीक है। एक चीज़ का ध्यान रखें, हम वेबसाइट नहीं बनाने जा रहे हैं, वेबसाइट वेब डेवलपमेंट की बात नहीं हो रही है, रिमेंबर that. Web development के लिए आप PHP का यूज़ कर सकते हैं, ASP.NET का यूज़ कर सकते हैं एंड और भी बहुत चीज़ें हैं जैसे पाइथन है, ठीक है।
selenium VBA में हम ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग वेबसाइट्स हैं, चाहे वो आपके ऑफिस की वेबसाइट हो या कोई वो शेयर मार्केट की वेबसाइट हो, उनको हम स्क्रैप करेंगे, ठीक है, उनको हम कंट्रोल करेंगे। किस तरह से वो हम देखेंगे। सो बेसिकली selenium VBA का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि it it can use Google Chrome. Google Chrome के थ्रू हम लोग इस पूरे कोर्स में गूगल क्रोम यूज़ करते हुए आ, हम लोग अपना selenium VBA की लाइब्रेरीज को यूज़ करते हुए पूरा वेबसाइट को ऑटोमेट करेंगे, ठीक है। आ, अब इसमें सबसे पहले हम लोग क्या करने जा रहे हैं, हम बात करते हैं what is selenium, ठीक है, selenium क्या है, ठीक है, थोड़ा सा इसके बारे में जानक-, जानकारी ले लेते हैं। उसके बाद हम ये देखेंगे कि हमें selenium के लिए क्या-क्या चीज़ें डाउनलोड करनी होंगी, because direct नहीं चल पाएगा ये, ये एक्सटर्नल सपोर्ट है, ठीक है, it is not inbuilt feature in VBA, ठीक है, it is not inbuilt library in VBA, तो हमें एक्सटर्नल सपोर्ट लेना पड़ेगा। तो हमें इसमें डाउनलोड करना पड़ेगा सबसे पहले क्रोम ड्राइवर्स, ठीक है। क्रोम ड्राइवर्स के साथ साथ आप और जैसे मैंने बोला फायरफॉक्स, मोजिला, इनके ड्राइवर्स भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, उस पर फिर बात करेंगे कभी। क्रोम ड्राइवर्स को डाउनलोड करने के बाद हम लोग selenium Basic जो है ये भी हम डाउनलोड करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम इसको डायरेक्ट VBA में रेफरेंस के थ्रू ऐड करेंगे इस तरीके से, ठीक है, रेफरेंस में ऐड करेंगे। तो ये बेसिकली हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं जो हमें करने हैं। समझ आ गया आपको? जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, मैं अपने VBA कोड में चलता हूँ और यहाँ पे टूल्स रेफरेंस में आप देखो, मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले बैक गियर में चलते हैं, ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। मैं यहाँ पे selenium फाइंड आउट करता हूँ, ठीक है। एस प्रेस करते ही मेरे पास यहाँ पे एस से रिलेटेड बहुत सारी ये लाइब्रेरीज हैं, ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। सो हमें यहाँ पे selenium बेसिकली सर्च करना है। ये देखिए selenium टाइप लाइब्रेरी, देख रहे हो आप, ये कहाँ पे इंस्टॉल है, देखिए ये मेरे यूजर्स अजय के में ऐप डेटा में लोकल selenium Basic में इंस्टॉल है ये लाइब्रेरी, ठीक है। तो जब तक आप इसको डाउनलोड नहीं करेंगे ये यहाँ पे लाइब्रेरी आपको नहीं मिलेगी, और अगर ये लाइब्रेरी नहीं मिली तो हम ऑब्वियसली इसके क्लासेस को यूज़ नहीं कर पाएंगे। जैसे मैं ओके करता हूँ, अब जैसे मैं ओके करूँगा और हम इंसर्ट मॉड्यूल में जाएंगे तो आप यहाँ पे देखें ऑब्जेक्ट ब्राउज़र में जाते हैं हम। ऑब्जेक्ट ब्राउज़र में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे selenium आपको अवेलेबल हो जाएगा। इस selenium में ये देखिए, ये सारे के सारे हमारे एज ड्राइवर है, फायरफॉक्स का ड्राइवर है, इंटरनेट एक्सप्लोरर ड्राइवर है, ठीक है। तो इसी तरीके से क्रोम ड्राइवर है जो हम यूज़ करेंगे। तो अगर selenium पीछे लाइब्रेरी एक्टिवेट नहीं होगी तो हम क्रोम ड्राइवर्स के थ्रू ये सारा काम नहीं कर पाएंगे। जैसे क्रोम ड्राइवर में देखिए गेट मेथड है, तो ये गेट मेथड क्या करता है, loads a new web page. So basically drivers के थ्रू हम जो है अपनी वेबसाइट को लॉन्च करेंगे, ठीक है। अब क्योंकि मैंने सब कुछ डाउनलोड किया हुआ है इसलिए मेरे पास ये दिख रहा है, आपके केस में ये नहीं दिखेगा, ठीक है। आपके केस में क्यों नहीं दिखेगा, because आपने डाउनलोड नहीं किया है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसको अनचेक कर देता हूँ एक बार इस तरीके से, ठीक है। अनचेक जैसे मैंने किया, आपके पास ये लाइब्रेरी यहाँ पे नहीं दिखेगी तो आप उसको यूज़ नहीं कर सकते, करेक्ट। अब जैसे कि आपको पता है कि ये मेरे सी ड्राइव में है, ठीक है।
तो मैं आपको सी ड्राइव में लेके चलता हूँ, ये मैं सी ड्राइव में लेके चलता हूँ। सी ड्राइव में यूजर्स में चलते हैं, अजय के में चलते हैं और यहाँ पे ऐप डेटा में चलते हैं और लोकल में चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको मेरा वो फोल्डर दिखेगा selenium बेसिक का, ये देखिए, ये इसमें देखिए मैंने ये डाउनलोड किया हुआ है। इसमें मैंने माइक्रोसॉफ्ट एज के ड्राइवर्स भी डाउनलोड किए हुए हैं, ओपरा का ड्राइवर, ये सब कुछ मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है। मैं आपके लिए क्या करने जा रहा हूँ, मैं ये सब डिलीट करने जा रहा हूँ, ठीक है, और मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, अभी अगर मैं ऑप्शन रेफरेंस में जाऊँगा तो रेफरेंस में जाने के बाद अब मैं selenium को अगर सर्च करता हूँ यहाँ से, ये देखिए, ये देखिए selenium टाइप लाइब्रेरी, ठीक है। मैं इसको ओके करता हूँ। जैसे आप ओके करोगे वो कहेगा एरर इन लोडिंग डीएलएल, तो ये लाइब्रेरी जो है ये अपलोड होगी नहीं बिकॉज आपने वहाँ से रिमूव कर दिया है। नेचुरली ये आप यूज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए सबसे पहले हमें, जैसे मैंने बोला, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें क्रोम ड्राइवर्स इंस्टॉल करने हैं और साथ ही साथ हमें selenium डाउनलोड करना है, ठीक है। दोनों चीज़ें हमें डाउनलोड करनी है सो दैट हम लोग उसके बाद टूल्स रेफरेंस में जाके इन पे काम कर सकें, ठीक है। सो, सबसे पहले, इससे पहले हम selenium डाउनलोड करें, selenium बेसिक डाउनलोड करें, उसके बाद हम क्रोम जो है डाउनलोड करेंगे। selenium बेसिकली है क्या? selenium एक पैकेज है डिफरेंट डिफरेंट लाइब्रेरीज का। सबसे पहले आप यहाँ देखो, ये आपकी वेबसाइट है, ठीक है। अभी तक तो ये वेबसाइट यही है, बट फ्यूचर में अगर चेंज हो जाती है तो आप थोड़ा सा सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। But this is the website. इस वेबसाइट पे जब आप जाते हैं selenium डॉट डेव पे, इस पे आप डॉक्यूमेंटेशन पे क्लिक कीजिए, ठीक है। डॉक्यूमेंटेशन क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंट्रोडक्शन में हम क्लिक करते हैं। ये देखिए, Selenium is an umbrella project for the range of tools and the libraries that enable and support the automation of web browsers, ठीक है। बेसिकली आप इसको एक एज अ प्रोजेक्ट मान के चल सकते हैं जिसमें बहुत सारी आपको लाइब्रेरीज मिलेंगी जो आपके वेब ब्राउजर्स को ऑटोमेट करने में हेल्प करती है, ठीक है ना। आपने अभी देखा था जब selenium पे हम गए थे तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास क्लासेस वहाँ पे विजिबल थी, जैसे क्रोम के वेब ड्राइवर्स थे, एज के वेब ड्राइवर जो है ड्राइवर्स थे, बहुत कुछ था, राइट। तो बेसिकली selenium जो है वो बहुत सारे टूल्स में यूज़ की जाती है, ये सिर्फ यहीं पर यूज़ नहीं होती VBA में, ठीक है। ये आप और जगह भी यूज़ कर सकते हैं और लैंग्वेजेस में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन VBA में भी इसका सपोर्ट है, ठीक है। जैसे सपोज मैं आपको और आपको दिखाना चाहूँ selenium गेटिंग स्टार्टेड विद, इसमें क्लिक करके एक बार देखते हैं। इस पर क्लिक करता हूँ मैं और इस पर मैं करता हूँ Selenium supports automation of all the major browsers. सारे मेजर जितने भी ब्राउजर्स हैं ये सबको सपोर्ट करता है, ठीक है, through the use of web drivers. तो वेब ड्राइवर्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। वेब हर ब्राउज़र का अपना वेब ड्राइवर होगा, जैसे आपने देखा क्रोम का अपना वेब वेब ड्राइवर है और एज का अपना था, ठीक है ना, और ओपरा या जो भी है आपके पास, ठीक है। सो, हम लोगों को सबसे पहले क्या करना है, हम लोगों को ब्राउज़र पे क्लिक करना है। मैं ब्राउज़र पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे हम लोग क्रोम पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ब्राउज़र्स और भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना, किस किस कंपनी का है, जैसे फायरफॉक्स का है, एज है माइक्रोसॉफ्ट का, ठीक है, एज आप सब आपने सुना ही होगा, ठीक है ना। तो हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्रोमियम पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे हमें एक लिंक आएगा, ये वाला, ये देखिए ये वाला लिंक।
All versions available in download, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। डाउनलोड सारी वर्जन्स हम यहाँ पे अपने क्रोम वर्जन के देखेंगे। ये देखिए, ये सारे वर्जन्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। अब इसमें देखिए, ये हाँ, अभी हम ड्राइवर को इंस्टॉल करने जा रहे हैं क्रोम के, ठीक है। वेब ड्राइवर फॉर क्रोम आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। selenium VBA भी हमें इंस्टॉल करना है, डाउनलोड करना है, वो भी हम अभी करेंगे। आगे पीछे आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे आपके पास क्रोम के डिफरेंट डिफरेंट वर्जन है, 89, 90, 91, 92, ठीक है। अब आप कौन सा इंस्टॉल करेंगे? आपने जब क्रोम खोला होगा तो आप अपने क्रोम के यहाँ पे जो थ्री डॉट्स हैं, यहाँ पे जाके सबसे पहले हेल्प में जाइए और चेक कीजिए कि आपका क्रोम कौन से वर्जन का है, ठीक है ना। अब जैसे मेरे पास देखिए 92.0 है, करेक्ट। 92 पॉइंट अगर मेरे पास 0 है तो वापस अपने पेज पर आते हैं। हाँ, ये देखिए 92 के लिए ये वाला क्रोम ड्राइवर मेरे पास अवेलेबल है, ये सही होना चाहिए। अगर आप यहाँ पे गड़बड़ करके तो एरर आएगा जब VBA में आप उसको कोड को बना के रन करने की कोशिश करोगे, ठीक है। तो हेल्प से आपने अपना नंबर देख लेना वर्जन, और उसी के अकॉर्डिंग क्लिक आप करेंगे। इस पर हम क्लिक करते हैं। इस पर जब आप क्लिक करोगे तो ये आपको ये पेज दिखाएगा। इसमें लाइनक्स, मैक वगैरह ये भी सपोर्ट करते हैं। मुझे इसका बिल्कुल नॉलेज नहीं है बिकॉज मैं शुरू से विंडोज़ ही यूज़ करता हूँ। तो आप भी अगर विंडोज़ यूज़ कर रहे हैं, आई होप आप विंडोज़ ही यूज़ कर रहे होंगे, नहीं तो आप मैक का भी गूगल करके चेक कर सकते हैं किस तरह से करते हैं, लेकिन मैं विंडोज़ की बात करूँगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे विंडोज़ के लिए क्लिक करेंगे, जो भी आप 64, 32 बिट जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद ये आपका ड्राइवर जो है ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, 5-6 सेकंड लेगा, सिर्फ 5 एम बी है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, तो चलिए इस पर, आ, राइट क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक, जस्ट राइट क्लिक में क्लिक कीजिए और इसको फोल्डर्स में एक बार हम देखते हैं, ठीक है। तो ये मेरा ड्राइवर इंस्टॉल हो गया। ये पुराने मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। ये मैंने आपको बताया था ना पहले से डाउनलोड थे। तो बेसिकली आपके पास एक क्रोम ड्राइवर फर्स्ट टाइम जब आप करेंगे, फर्स्ट टाइम ही करना है, उसके बाद तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आपको इस तरह से मिल जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, बेसिकली इस, इसमें एक फ़ाइल है वो हमें, अ, एक्सट्रैक्ट करनी है, ठीक है। सो यहीं पे कर लेते हैं, राइट क्लिक करते हैं और इसको एक्सट्रैक्ट यहाँ पे कर लेते हैं, एक्सट्रैक्ट हेयर, ठीक है, या एक्सट्रैक्ट तो इस फोल्डर के अंदर कर लेते हैं, ये फोल्डर बन जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए मैं इसको एक्सट्रैक्ट करता हूँ और इसके बाद ये यहाँ पे एक्सट्रैक्ट होके आपकी आ जाएगी। अब इसमें देखिए हमारा ड्राइवर जो है वो आ गया, ठीक है, एक्सट्रैक्ट होके। अब इस ड्राइवर को हम पेस्ट जहाँ करेंगे उसके लिए हमें selenium जो है वो सबसे पहले selenium VBA अपना डाउनलोड करना है, ठीक है। सो हमने क्या किया, हमने क्रोम ड्राइवर जो है वो डाउनलोड कर लिया, इट इज़ डाउनलोड, ठीक है। और अभी वो हमारे डाउनलोड फोल्डर में पड़ा हुआ है जो कि है एक्सी फाइल, करेक्ट।
executable file. So अब हमें basic selenium basic download करना है। आप पहले इसको भी कर सकते हैं, बाद में इसको कर लीजिए, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब selenium Basic जो हमें डाउनलोड करना है उसके लिए आप लोग क्या करेंगे, ये वाला हमारा काम खत्म हो गया, इसको क्लोज कर देते हैं। आप गूगल पे डाउनलोड selenium Basic जो है टाइप कीजिए इस तरीके से, ठीक है ना। और यहाँ पे ये गिटहब वाला, ठीक है, ये वाला आ, फ्लोरेंट ये वाला आ, जो है लिंक, इस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो ये बेसिकली आपका ये यूआरएल आ जाएगा। आप इसको डायरेक्ट भी कॉपी कर सकते हैं, सीधा इसी को लॉन्च कर दीजिए। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपके हेल्प के लिए, ठीक है। अब जब हम इस पर फाइनली आ गए, हमें selenium Basic ये वाला डाउनलोड करना है, ठीक है। सो ये इसको हम इंस्टॉल करने जा रहे हैं, ठीक है। इसको तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इस पर क्लिक करते ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। ये देखिए आपका डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। इसको डाउनलोड करने के बाद हम लोग इसको आप इसको आप ओपन करेंगे, ओपन when done, ठीक है। सो ये डाउनलोड हो गया है। बेशक आप फोल्डर में जा सकते हैं दोबारा से, शो इन फोल्डर, तो ये भी मेरा डाउनलोड फोल्डर में आ चुका होगा, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो ये आपका selenium Basic अब हम इंस्टॉल करने जा रहे हैं, ठीक है। ये exe file, remember selenium Basic इस तरह से। सो इस पर डबल क्लिक करते हैं और इंस्ट्रक्शन फॉलो करते हैं, बहुत ईजी है। नेक्स्ट, आई एक्सेप्ट, नेक्स्ट। उसके बाद ये देखिए सारे वेब ड्राइवर्स हैं, ठीक है। फायरफॉक्स का है, ओपरा का है, इंटरनेट एक्सप्लोरर, माइक्रोसॉफ्ट एज, ये ये काफ़ी सारे आपके पास ब्राउजर्स हैं, बट इसमें ये नहीं श्योर अब ये सारे बाकी सारे अप टू डेट होंगे या नहीं। इसीलिए what we do, we will say compact installation, ठीक है। कॉम्पैक्ट इंस्टॉलेशन में बस आप ये रखेंगे और आप आगे चलकर हम इसको नेक्स्ट नेक्स्ट करके डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। तो इसमें वेब ड्राइवर सारे आपके जो हैं वो हट गए, ठीक है। नेक्स्ट करेंगे, उसके बाद इसको इंस्टॉल करते हैं, ये इंस्टॉल होना शुरू हो गया। सो फाइनली आपका इंस्टॉल हो गया, इसको फिनिश करते हैं, ठीक है। अब ये जो इंस्टॉल हुआ है ये देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे उसी फोल्डर में चलते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता भी देता हूँ, एक चीज़ मैं मिस कर गया कि जब आप इस पर डबल क्लिक कर रहे थे तो वहाँ पे पाथ आता है, ठीक है। जैसे नेक्स्ट कर रहे थे हम, उसके बाद लेट्स से मैं एक्सेप्ट करता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ। अभी इसको एज इट इज़ छोड़ते हैं। ये देखिए यहाँ पे ना ये सी यूज़र आपका यूज़र नेम जो भी होगा ऐप डेटा में, यहाँ पे selenium Basic में ये सारी फाइल्स आपकी इंस्टॉल होंगी, ठीक है। ये पाथ यहाँ पे आता है। सो, मैं इसको फ़िलहाल तो एग्जिट कर देता हूँ बिकॉज हमें तो पता ही है। तो आ, अपने सीधा हम मैं अपने सी ड्राइव में चलता हूँ, ठीक है। सी ड्राइव कोलन स्लैश और वहाँ से यूज़र में चलते हैं, यूज़र में, और यूज़र के बाद आप जाएंगे जो मेरा यूज़र नेम है, ठीक है, ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे आने के बाद हो सकता है आपको ये दिखे ना, तो व्यू में जाके यहाँ पे हिडन आइटम्स पे चेक मार्क ज़रूर रखना है, नहीं तो कुछ फोल्डर्स हिडन होते हैं। वैसे सबको पता होता है, फिर भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ऐप डेटा में जाइए, ऐप डेटा में लोकल में हमारा selenium इंस्टॉल हो गया होगा, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं, selenium एस प्रेस करता हूँ मैं, ये देखिए ये वही है जो मैंने डिलीट किया था। तो यहाँ पे आपका सारा कुछ डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। उसके बाद जो हमने वेब ड्राइवर क्रोम का इंस्टॉल किया था, जो हमने जिप कर लिया था, याद है, ये अनजिप किया था, ये वाला है ना, दो दो ही चीज़ इंस्टॉल की हैं, एक selenium बेसिक vba और एक ये क्रोम ड्राइवर। तो इसको कट करके कंट्रोल एक्स या कंट्रोल सी जो भी आपको करना आपकी मर्जी है, मैं इसको कट करके उसी फोल्डर के अंदर हमें बड़े ध्यान से इसको पेस्ट कर लेना है, ठीक है। तो अब देखिए क्रोम ड्राइवर आ गया, क्योंकि हम क्रोम यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद अब हम सिंपल अपने Excel में जाएंगे और Excel में जाके वही चीज़ अब मैं दोबारा रिपीट करूंगा कि मैं यहाँ पे selenium लाइब्रेरी एक्टिवेट करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। और देखते हैं कि अब ये लाइब्रेरी एक्टिवेट होगी कि नहीं। ये आप देख सकते हैं selenium 32 हमारा यहाँ ऑलरेडी अपलोड हो गया है, ठीक है। नंबर पे नहीं जाना आपने, 32 64 दोनों हो जाएंगे। क्लिक ओके। अब देखिए एरर आया नहीं आया, फैंटास्टिक। और जब आप टूल रेफरेंस पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे वो लाइब्रेरी भी मिल जाएगी, ठीक है। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये आपको एग्जैक्टली करना है, ठीक है। सो इस चीज़ इम्पॉर्टेंट इसमें हमने ये ये भी हमने टूल भी हमने ऐड कर लिया और साथ में selenium ये वाला भी हमने डन कर लिया, ठीक है। और ये तो क्रोम ड्राइवर भी हमने डाउनलोड कर लिया था, ये भी डन हो गया, ठीक है। ये आपने डायरेक्ट VBA एडिटर से डाउनलोड कर लिया, ठीक है, VBA एडिटर से। तो इस तरीके से हमने सारी चीज़ें डाउनलोड कर ली और अब कोई एरर भी नहीं आया। अब इसके बाद जो अगला स्टेप होगा वो ये होगा कि हम अब डायरेक्ट कोडिंग स्टार्ट कर देंगे, ठीक है।
तो आई होप ये प्रोसेस आपको इजी लगा होगा, राइट। देखो एक याद रखो मेरी बात गाइस, हो सकता है आज से दो साल बाद, तीन साल बाद अगर आप ये वीडियो तब भी देख रहे हो, हो सकता है थोड़ा बहुत प्रोसेस चेंज हो गया हो, वेबसाइट चेंज हो गया हो, ठीक है। तो देखो स्पून फीडिंग नहीं करनी है कि वही जैसा वीडियो में आएगा वैसा ही होगा। आपको कॉन्सेप्ट समझ आया ना कि एक्चुअल में selenium क्या है, किस तरह से क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, डॉट नेट फ्रेमवर्क का इशू आ सकता है या जो भी चीज़ें हैं, राइट, ड्राइवर किस तरह से डाउनलोड करना है। हो सकता है कल कोई प्रोसेस चेंज हो जाए, तो हमें तो हमेशा data analytics में हम अगर हम रह रहे हैं तो हमें हमेशा अप टू डेट रहना ही होगा। तो आप गूगल करके चीज़ें चेक कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इसमें कोई दिक्कत नहीं है और आप ये कर लीजिए। अगर आपको कहीं पे कोई इशू आता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ठीक है। लेकिन एक चीज़ याद रखनी है, पहले पूरी ट्राई करनी है, ये नहीं कि फर्स्ट टाइम क्या और एरर आ गया और घबरा गया और सीधा कमेंट सेक्शन पे लिख दिया, नहीं, आप अपने एंड से भी गूगल करो। एक बात आप हमेशा याद रखिएगा, जिस दिन आपने ये कला ली कि गूगल पर चीज़ें ढूंढना और उसका सोल्यूशन फाइंड आउट करना, आप समझ जाओ कि आप आधे प्रोग्रामर तो उसी दिन बन गए हो। ये भी एक कला है गाइस कि चीज़ों को अपने हिसाब से ढूंढना और फिर उनको सॉर्ट आउट करना, क्योंकि गूगल में बहुत बार ऐसा होता है आपको चीज़ें वैसी नहीं मिलती है, राइट। लेकिन अगर आपको वो आप, आपको सोचने का समझने का पकड़ आ गया है कि ये चीज़ मुझे ऐसे बोल रहा है, ये तो मेरे प्रोजेक्ट में ये चीज़ थोड़ा सा ऐसे होगी, तो चलो एक और इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज करके गूगल कर लेते हैं, फिर को, कोड आपको थोड़ा सा और डिफरेंट मिलेगा, फिर आप दोनों कोड्स को देखोगे, फिर उनको कंबाइन करोगे, समझ रहे हो आप? इसी तरह से हम सीखते हैं। तो जो ये गूगल सर्च है ना, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, ये भी आपकी एक लर्निंग का पार्ट है। तो डटे रहो, हटना नहीं है पीछे, ठीक है। बाकी मैं आप सबके साथ हूँ, जितना मुझे आता है वो मैं आपको ज्ञान दे रहा हूँ। और अगेन रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको पसंद आया है, और कोई भी जनरल आपको फीडबैक लेना है तो you are always welcome. Thank you so much.